docharonwalerekhiksamikaran। यहाँ हम ये समझेंगे सबसे पहले तो कि रैखिक समीकरण क्या है और इन्हें रैखिक क्यों कहते हैं, समीकरण क्या है, इन्हें रैखिक क्यों कहते हैं। docharonwalerekhiksamikaran में जो गुणांक है वो क्या होंगे, उनके स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होगी, एक docharonwalerekhiksamikaran का स्टैंडर्ड फॉर्मेट क्या होगा उसे भी हम समझेंगे और उसे हल कैसे करना है उसे भी हम समझेंगे। सबसे पहले तो आपको ये समझना है कि किसी भी रैखिक समीकरण में बराबर का निशान जरूर होगा। बराबर का निशान लिखा हुआ है तो ही वो रैखिक समीकरण, यानी कि कोई बहुपद है उसी बहुपद में अगर बराबर का निशान आपको देखने को मिल रहा है तो उसे हम समीकरण मानेंगे। जब तक ये निशान नहीं दिखे तब तक वो समीकरण की कैटेगरी में नहीं रहेगा। अभी तक आपने जो पढ़ा था उसमें केवल एक ही चर राशि थी। जैसे मान लीजिए आपने पढ़ लिया फोर एक्स बराबर तीन या फिर फोर एक्स माइनस तीन बराबर जीरो, तो यहाँ पर आप देख रहे हो केवल एक ही चर है जो कि एक्स है। लेकिन अब जो केस हम पढ़ रहे हैं उसके अंदर दो चर देखने को मिलेंगे, यानी दो ऐसी राशियाँ होंगी जो अज्ञात होंगी, हमें उनके बारे में कोई जानकारी नहीं होगी। तो इस तरह की अज्ञात राशियों के बारे में हम कहाँ पढ़ते हैं? अब ये ऐसे है, जैसे मान लीजिए आप बाज़ार गए, बाज़ार से आप दो सामान खरीद के लाए थे, एक पेन और एक कॉपी। बाज़ार से आपने दो चीज़ें खरीदी, एक पेन और एक कॉपी, और कुल बिल आपने बारह रुपये दिया। तो अब इसे आप समीकरण में कैसे व्यक्त करेंगे? तो आप इसे इस तरह से व्यक्त करेंगे कि पेन की जो कीमत थी, पेन की कीमत वो कितनी थी, क्या हमें एग्जैक्ट पता है? नहीं पता। तो पेन की कीमत को हम क्या मान लेंगे, एक्स, उसे कोई ना कोई चर नाम दे देंगे एक्स। और इसी तरह कॉपी की कीमत, क्या कॉपी की कीमत ये हमें दिया हुआ है? नहीं दिया हुआ। तो कॉपी की कीमत को भी हम एक चर मान लेंगे, कॉपी की कीमत को हम मान लेंगे वाई। अब ये दोनों ही कीमतें मिला करके, यानी एक्स और वाई, ये दोनों ही कीमत मिला करके कुल कितनी रकम दी, बारह रुपये। तो यहाँ पर ये घट-, जो परिस्थिति थी, ये जो घटना थी, इसे हमने एक समीकरण के रूप में बदल दिया। यहाँ एक्स पेन की कीमत, वाई कॉपी की कीमत और बराबर बारह, ये कुल जो पेमेंट हमने किया, कुल जो कीमत हमने दी है, ये वो रकम है बारह। तो यहाँ पे दो चर राशियाँ हैं, एक एक्स, दूसरा वाई, तीसरा चर राशियाँ दो ही है, एक एक्स और दूसरा वाई। यहाँ पे बारह अचर है, यानी एक नियत संख्या है। इसी तरह से हम एक और उदाहरण लेते हैं। मान लीजिए आप बाजार से एक तीन बॉल लेके आए, तीन बॉल और एक बैट लेके आए, तीन बॉल और एक बैट, और आपने साढ़े सात सौ रुपये कीमत दी है। तो अब बॉल की कीमत हमें नहीं दिया हुआ, तो हम इसे मान लेते हैं कि बॉल की कीमत, बॉल की कीमत कितनी होगी, बॉल की कीमत हमने मान ली एक्स है। अब इसी तरह से तीन बॉल की कीमत कितनी हो जाएगी, क्योंकि आपने एक बॉल के लिए एक्स रुपये दे रहे हो तो तीन के लिए तीन गुना देने पड़ेंगे, यानी कि तीन एक्स। अब आपने बैट भी खरीदा, अब बैट की कीमत भी हमें नहीं पता, बैट की कीमत ये भी हमें नहीं पता, तो बैट की कीमत को हम मान लेते हैं कि हमने वाई रुपये दिए। इस तरह से तीनों बॉल और बैट सब मिलाकर के कितने दिए, तीन एक्स प्लस वाई। अब वो आपको कह रहा है कि इस तरह की रकम जो बनी वो साढ़े सात सौ रुपये के बराबर थी। तो यहाँ पर भी देखें तो एक्स और वाई दो चरों में ये भी एक समीकरण के रूप में बदल गया है। तो इस तरह से हम इन्हें घटनाओं को समीकरण के रूप में भी व्यक्त कर सकते हैं। और यहाँ पे हम जो पढ़ रहे हैं दो चर के हैं, पहले हमने जो पढ़ा था वो सिर्फ एक चर का था। एक चर में देखा जाए तो एक चर की जो स्टैंडर्ड फॉर्मेट थी वो कुछ यूँ थी कि x एक चर था, उसके गुणा में उसका गुणांक कोई अचर था, यहाँ पे a एक अचर है और साथ में उसके प्लस में कोई भी या माइनस में, प्लस या माइनस में कोई भी एक संख्या होती थी, यानी एक और अचर राशि होती थी जो कि b है, ये बराबर जीरो। ये एक चर वाले रैखिक समीकरण का स्टैंडर्ड फॉर्मेट है। लेकिन यहाँ पे देखें तो हम एक x है, दूसरा चर y है, x के गुणा में एक अचर होगा यानी एक फिक्स संख्या होगी, यहाँ पे वो अचर है a, y के गुणा में एक अचर होगा यानी एक फिक्स संख्या होगी वो है b। और इसी तरह से अब इसको देखें तो ये साढ़े सात सौ यहाँ पे आकर के हम इसे माइनस में बदल सकते थे, यानी तीन एक्स प्लस वाई माइनस सात सौ पचास बराबर जीरो, तीन एक्स प्लस वाई माइनस सात सौ पचास बराबर जीरो। एक्स के गुणा में ए, वाई के गुणा में बी और एक चर राशि यानी सी बराबर जीरो। ये दो चरों वाला रैखिक समीकरण है। तो एक तो हमारे पास ये है, दूसरा ये है। अब जरा इन दोनों में देखें तो क्या अंतर है। यहाँ पे हम b की जगह c भी मान सकते थे, हो सकता था मतलब हम चर को जो एक नियत संख्या है उसको c के रूप में अगर इंडिकेट कर दें तो हम इसे इस तरह से भी लिख सकते थे। तो अब हम इन दोनों की तुलना करेंगे, एक इसकी और एक उसकी। यहाँ पे ए एक्स है, यहाँ भी ए एक्स है, यहाँ पे प्लस में बी वाई है, इधर उसमें नहीं है, तो किस चीज़ का अंतर हो गया, बी वाई का। तो हम यहाँ कह सकते थे कि इस समीकरण में बी वाई नहीं है, वाई नहीं है, दूसरा चर नहीं है। तो हम कह सकते थे कि वो दूसरा चर था तो सही, लेकिन वो जीरो से गुणा हो चुका था, यानी दूसरे चर का गुणांक क्या था, शून्य। जरा फिर से समझो, यहाँ पे ए एक्स है, इसमें भी ए एक्स है, इसमें प्लस के बी वाई है, इसमें बी वाई है ही नहीं, यानी कि दूसरा चर यहाँ पे ही नहीं। तो हम क्या कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि देखो सी तो यहाँ पे मौजूद है, सिर्फ एक बी वाई नहीं है। तो हम यहाँ कहेंगे कि वो बी वाई यहाँ पे था, वाई था यहाँ पे, पर उसकी गुणा किससे हो रखी थी, जीरो से, इसलिए वो पद ही समाप्त हो गया था और ये सिर्फ एक चर वाला रह गया था, क्योंकि दूसरा चर जो था उसका गुणांक था शून्य, यानी दूसरा चर शून्य बन चुका था। तो इस तरह से देखा जाए तो एक, एक चर वाला रैखिक समीकरण और दो चरों वाले रैखिक समीकरण दोनों ही एक जैसे ही रूप में आ सकते हैं। इसीलिए क्या होगा, ये भी रैखिक एक ही, अगर इसका भी ग्राफ बनाएंगे तो एक सीधी रेखा मिलेगी, उसका भी ग्राफ बनाओगे तो एक सीधी रेखा ही मिलेगी। अब यहाँ हम एक उदाहरण देखेंगे जिसमें हमें गुणांकों ए, बी और सी को पहचानना है। तो जैसे पहला उदाहरण देखते हैं, दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर नौ पॉइंट तीन पाँच पाँच के ऊपर बारह।
अब इस प्रश्न में सबसे पहले तो क्या करना है, बराबर की तरफ जीरो होना चाहिए, सारे आंकड़े उल्टे हाथ की तरफ लेके आओ, सारे आंकड़ों को उल्टे हाथ की तरफ। दो एक्स प्लस तीन वाई, ये नौ पॉइंट तीन पाँच, मैंने कहा था कि बराबर का जो चिन्ह है वो एक बाउंड्री लाइन की तरह जो भी इसे क्रॉस करेगा स्वभाव में उल्टा हो जाएगा। यहाँ इसके आगे कोई चिन्ह नहीं था, मतलब कि ये प्लस का था, नौ पॉइंट तीन पाँच प्लस का था, तो अब ये जब इधर आ जाएगा उल्टे हाथ की तरफ तो ये माइनस का नौ पॉइंट नौ पॉइंट तीन पाँच हो जाएगा, बराबर में जीरो। अब जरा इसकी तुलना करते हैं इस हमारे स्टैंडर्ड फॉर्म से। तो ए यानी x के गुणा में क्या लिखा हुआ है, दो, b यानी y के गुणा में क्या लिखा हुआ है, तीन, तीन के आगे प्लस लिखा हुआ है, प्लस लिखो नहीं लिखो चलेगा। c यानी जो नियत संख्या है वो क्या है, नौ पॉइंट तीन पाँच के ऊपर बार। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि ये c के आगे प्लस लिखा हुआ था, ये c के आगे माइनस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे चिन्ह उल्टे हैं, उल्टे हैं मतलब माइनस का निशान आपको भी लगाना होगा। इसी तरह से दूसरा उदाहरण हम देखेंगे, x माइनस वाई बटा पाँच माइनस दस बराबर जीरो। यहाँ पे सब कुछ पहले से ही एक तरफ है, सामने की तरफ जीरो अकेला है, तो अब हम गुणा करेंगे ए। ए मतलब इन दोनों लाइनों की हम आपस में तुलना करें। ए मतलब x के गुणा में क्या लिखा हुआ है, एक, क्या इधर कोई उल्टा माइनस वगैरह कुछ है, कुछ भी नहीं, प्लस ही नहीं लिखो चलेगा। बी, बी मतलब क्या है, y के गुणा में, अब y को छोड़ दो, इसके अंदर y के गुणा में b था, y को छोड़ दो, बाकी क्या लिखा हुआ है, बाकी लिखा हुआ है बटा में पाँच, यानी ऊपर एक तो हमेशा रहेगा ही गुणा में। पर यहाँ पे भी देखो चिन्ह उल्टे हैं, ये प्लस था माइनस है, तो ये घटना मान्य घटना के ठीक उल्टी है, तो आपको माइनस करना होगा। तीसरा c, c क्या है, एक नियत संख्या, तो यहाँ पे देखो कि कौन सी ऐसी संख्या है, यहाँ पे ऐसा कौन सा पद है जिसमें कोई भी चर नहीं आ रहा, तो वो तो है दस। फिर से देखो ये तो प्लस का था, ये माइनस है, यानी फिर से ये सूत्र के ठीक विपरीत हो रहा है। एक और उदाहरण को हम देखेंगे, अब एक और उदाहरण को हम देखेंगे, इसमें है माइनस के दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर छः। फिर से इस छः को पहले इधर लेके आना है क्योंकि सारे पद एक ही दिशा में हो जाने चाहिए। छः इधर आके माइनस छः बराबर जीरो। अब यहाँ पे फिर से इसकी तुलना करते हैं हम अपने स्टैंडर्ड फॉर्मेट से, इसको और इनको दोनों को तुलना करते हैं। तो a यानी x के गुणा में क्या लिखा हुआ है, दो, दो के आगे कौन सा निशान है, माइनस। बी, बी यानी y के गुणा में क्या लिखा हुआ है, तीन, तीन के आगे कौन सा निशान है, प्लस, लिखो नहीं लिखो चलता है। c, c के जगह पे यानी बिना चर के ऐसा पद जिसमें कोई भी चर नहीं है वो कौन सा है, छः, छः के आगे क्या लिखा हुआ है, माइनस, तो वो जो चिन्ह है उसके सामने तो आपको यह लिखना है। अब यहाँ पे कुछ उदाहरणों को हम और देखेंगे, जैसे x बराबर तीन वाई, x बराबर तीन वाई, तो इसमें देखें तो ये बराबर की उस तरफ कुछ भी नहीं होना चाहिए था, जैसा कि मैंने पहले ही कहा था कि सभी पद एक तरफ उल्टे हाथ की तरफ लेके आने हैं, तो तीन वाई इधर आकर के क्या हो जाएगा, माइनस का तीन वाई बराबर जीरो। तो ए, ए यानी कि x के गुणा में कोई संख्या नहीं, तो एक तो हमेशा होता ही है। बी, बी यानी कि y के गुणा में, y के साथ में क्या लिखा हुआ है, माइनस का तीन, और c, c इसमें है ही नहीं, क्या c पद लिखा हुआ है, नहीं, कुछ नहीं लिखा हुआ है, तो कुछ नहीं का मतलब जीरो। फिर से एक उदाहरण देखते हैं, चौथा, इस बार हम देखते हैं दो एक्स बराबर माइनस पाँच वाई, फिर से सारे पदों को एक तरफ लेके आना है, दो एक्स माइनस के पाँच वाई इधर आके हो जाएगा प्लस के पाँच वाई, बराबर में कुछ भी नहीं बचा। बाउंड्री लाइन को पार करेगा तो माइनस के पाँच वाई इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस के पाँच वाई। अब ए यानी एक्स के गुणा में, एक्स के गुणा में क्या लिखा हुआ है दो, बी यानी वाई के गुणा में क्या लिखा हुआ है पाँच, और सी, सी तो इसमें है ही नहीं, ऐसा कोई पद है ही नहीं जिसमें चर ना आ रहा हो, तीसरा पद तो इसमें है ही नहीं, तो नहीं है मतलब जीरो। अब एक और अलग तरह के प्रश्नों को हम देखते हैं। इन प्रश्नों में आपको एक चर वाले समीकरण दे रखे हैं, एक चर वाले समीकरण आपको इसमें दिए हुए हैं, जैसे x बराबर माइनस के पाँच, और इसे दो चरों वाले पद में बदलना है, तो इसे कैसे बदलेंगे? तो सबसे पहले तो इसको सारे आंकड़ों को एक तरफ ले आओ, x बराबर माइनस पाँच इधर आके कितना हो गया प्लस के पाँच, बराबर में क्या बचा जीरो, तो x तो है ही, प्लस के पाँच है ही, y कितना हो गया, y वाला पद कहाँ है, y के गुणांक जीरो मान लो और y वाले पद को इसमें जोड़ते हुए लिख दो, क्योंकि जीरो गुणा y जीरो हो जाएगा तो ये पद तो जीरो है और जीरो जोड़ो नहीं जोड़ो कोई फर्क नहीं पड़ता, तो ये x प्लस पाँच के बराबर ही है, तो इससे पद पे कोई भी फर्क नहीं पड़ा, तो बराबर जीरो तो लिखना ही है। तो इस तरह से आप एक चर वाले समीकरण को दो चरों वाले समीकरण में बदल सकते हो, उसे लिख सकते हो। और वैसे भी अगर ग्राफ बनाओगे तो दोनों ही समीकरणों में आपको ग्राफ हमेशा एक सीधी रेखा प्राप्त होगी, इसीलिए इन्हें रेखिक यानी लीनियर बोला जाता है। अब हम यहाँ पे देखेंगे कि अगर इनके हल निकाले जाए, दो चरों वाले समीकरणों को अगर हल किया जाए, जैसे मान लीजिए आपको दिया था x प्लस दो वाई बराबर बारह, कितने हल हो सकते हैं इसके, इसके कितने हल हो सकते हैं, कितने सॉल्यूशन इसके हो सकते हैं। तो देखो इसके हल का मतलब है कि x क्या रखूं कि यहाँ पे बारह आ सके। अगर मान लो मैं x को यहाँ पे दो रखता हूँ, x को मैं दो रख देता हूँ, तो ये समीकरण कैसा दिखेगा, x की जगह पे दो होगा प्लस दो वाई बराबर बारह होगा, तो दो वाई बराबर बारह, y उधर जाके कितना, ये दो उधर जाके कितना होगा माइनस के दो, यानी दो वाई तो अपनी जगह है, बारह में से दो कट जाएगा और बचेगा दस, तो y कितना हो जाएगा दो जो यहाँ पे गुणा में था वो कितना हो जाएगा दस बटा दो, यानी y बराबर हो जाएगा, y बराबर हो जाएगा पाँच। यानी देखें तो एक तो हो सकता था सेट आपके x की जगह पे दो और y की जगह पे पाँच, यानी दो कोमा पाँच, कोष्ठक में दो कोमा पाँच, दो कोमा पाँच का मतलब है कि पहले वाला अंक तो x को रिप्रेजेंट कर रहा है और बाद वाला अंक जो है वो y को रिप्रेजेंट कर रहा है। कोमा में लिखने का मतलब है पहले वाला जो अंक है वो x को और बाद वाली जो अंक है वो y को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो दो कोमा पाँच, ये इसका एक हल हो गया। क्या और भी कुछ हो सकता था? दूसरा केस देखो, x को अगर मैं जीरो रख दूँ तो क्या होगा, जीरो प्लस दो वाई बराबर बारह, दो वाई बराबर कितना हो गया बारह, y कितना हो गया बारह, दो का क्या हो गया भाग, y कितना आ गया बारह में दो का भाग जाकर के छः, तो जीरो कोमा छः, ये इसका दूसरा हल हो गया। और इसी तरह से आप इसके अनंत हल निकाल सकते हो, अनंत हल निकाल सकते हो। जरा दिमाग लगाओ, रैखिक समीकरण क्या है? सेमी रैखिक समीकरण एक सीधी रेखा है, एक लाइन है, और इनमें से हर एक उत्तर जो है, हर एक हल है, वो एक बिंदी को रिप्रेजेंट करता है, वो एक बिंदी को दर्शाता है। अब इस लाइन के ऊपर आप कितनी बिंदियां ढूंढ सकते हैं? ये एक बिंदी, इसके पास बिंदी, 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 और ऐसे करके तो आप अनंत बिंदियां इस लाइन पे ढूंढ सकते हैं। और इस लाइन की कोई लंबाई की हद भी नहीं दी हुई, ये लाइन तो बस चलती जाएगी, चलती जाएगी, और इस तरह से इसके ऊपर कितनी बिंदियां आप ढूंढ सकते हो, अनंत बिंदियां ढूंढ सकते हो। तो वास्तव में देखा जाए तो रैखिक समीकरण के फिर जो दो चरों वाले हैं, ध्यान रखना दो चरों वाले जो रैखिक समीकरण, हालांकि एक चर वाले में एक ही हल निकलेगा, लेकिन दो चरों वाले रैखिक समीकरण में आप अनंत हल ढूंढ सकते हैं, अनंत हल निकाले जा सकते हैं, तय नहीं है कि एक ही मिलेगा आपको। अब हम इसी से जुड़े हुए कुछ उदाहरणों को देखेंगे। आपको दिया हुआ है दो एक्स प्लस वाई, दो एक्स प्लस वाई बराबर सात, आपको ये प्रश्न दिया हुआ है। अब आपको अलग-अलग प्रश्न, अलग-अलग तरह के केस, अलग-अलग कंडीशंस में देखना है। तो x की जगह पे जीरो रख के देख लो तो क्या हो जाएगा, दो एक्स की जगह जीरो प्लस वाई बराबर सात, दो गुणा जीरो तो जीरो हो जाएगा, प्लस वाई बराबर सात, तो y कितना आ गया सात। तो x को जब जीरो रखा तो y कितना आ रहा है सात, जीरो कोमा सात, ये तो एक हल आ गया। अब जरा एक और हल निकालने की कोशिश करते हैं। इस बार आप x की जगह पे एक रख करके देख लो, ठीक है, दो गुणा एक प्लस दो की जगह दो, x की जगह पे एक, प्लस की जगह पे प्लस, और y की जगह पे y, बराबर की जगह पे बराबर, और सात की जगह पे आप क्या लिख रहे हो सात। तो अब इससे हल करोगे तो क्या हो गया, दो प्लस वाई बराबर सात, तो y कितना हो गया, ये दो उधर जाके कितना हो जाएगा माइनस के दो, तो y कितना हो गया, सात में से दो चले गए पाँच। तो जब आपने x की जगह पे एक रखा, याद रखना कोष्ठक में इस तरह से जब लिखते हैं तो पहले x बाद में y लिखा जाता है, तो x की जगह पे जब एक लिखा तो y कितना आ रहा था पाँच, ये इसका दूसरा हल हो गया। अब इसी तरह से इसके तीसरे हल को हम देखेंगे, x बराबर तीन रख करके। तो x को जब तीन रख रहे हैं तब फिर से हम इसी उदाहरण को देखते हैं, दो की जगह दो है, x की जगह पे आपको क्या लिखना है तीन, प्लस की जगह पे प्लस, y की जगह पे y, बराबर की जगह बराबर, सात की जगह सात। अब इसको देखें तो तीन दूनी छः प्लस y बराबर सात, तो y ये छः सात अपनी जगह, छः उधर जा करके क्या, अभी उल्टे हाथ की तरफ था सीधे हाथ की तरफ जा रहा है, तो छः उधर जाके कितना हो जाएगा माइनस के छः। साथ मैं आपको ये भी जानकारी दे देता हूँ कि आप सिर्फ जैसे आप वीडियो देख रहे हो तो जो टॉपिक एक ही, जो वीडियो एक ही टॉपिक के हैं उनका जो थंबनेल है वो एक ही रंग का होगा। जैसे सारे पॉलीनोमियल वाले टॉपिक गुलाबी रंगों के थंबनेल में है, इसी तरह अभी जो आप टॉपिक पढ़ रहे हो ये सारे नीले रंग के थंबनेल में आपको मिलेंगे। फिर चाहे वो आठवीं कक्षा का है, चाहे नौवीं का है, चाहे दसवीं का है, चाहे वो किसी भी कक्षा का हो, आपको सब नीले रंग के थंबनेल में मिलेंगे। तो उससे आपको पहचानने में आसानी हो जाएगी कि ये सब एक ही टॉपिक है, भले क्लासेज अलग है। तो अगर आपको कुछ ज़्यादा सीखना हो, बेहतर सीखना हो, तो आप कोशिश ये करो कि उस क्लास की जितने, उस टॉपिक के ऊपर जितने भी वीडियोज़ हैं, चाहे वो किसी भी क्लास के, उन्हें देखो, क्योंकि हर वीडियोज़ में थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा जानकारी है। ऐसा नहीं है कि एक ही वीडियो में पूरी जानकारी डाल दी गई है। तो अगर आप वो करोगे कि भाई एक ही टॉपिक के सारे वीडियो देख लोगे तो आपको ज़रूर काफ़ी ज़्यादा सीखने को मिलेगा।
तो अब वापस इसी प्रश्न के बारे में बात करते हैं। छः को हमने इस बराबर से दूसरी तरफ भेज दिया वहाँ, तो y कितना हो गया सात माइनस छः बराबर एक, यानी x को जब मैंने तीन रखा तो y का मान एक आया। इस तरह से हम इसके कई हल ज्ञात कर सकते हैं। इन्हीं हलों की मदद से हम आगे ग्राफ बनाना सीखेंगे। तो x का मान जब तीन रखा तो y का मान हमें कितना प्राप्त हो रहा है एक। X के मान तीन के लिए y का मान हमें एक प्राप्त हो रहा है। अब जरा एक और तरह का उदाहरण हम देखते हैं। इस प्रश्न में हमें दे रखा होगा कि दो एक्स प्लस तीन वाई बराबर के है। अब ये इसने पहले ही बोल दिया कि x बराबर अगर दो हो और y बराबर एक हो तो k कितना होगा। अब ये देखो, ये प्रश्न बड़ा सिंपल है। इसने कह दिया कि अब x की जगह पे दो रखो, तो दो की जगह तो दो है, लेकिन x की जगह पे क्या रखना है दो, प्लस की जगह पे प्लस, तीन की जगह पे तीन, और y की जगह पे बराबर कितना है एक, y की जगह पे कितना लिखना है एक, बराबर में k तो है। तो दो दूनी चार, प्लस की जगह प्लस, तीन एकम तीन, बराबर k की जगह k, तो चार और तीन के सात बराबर k, तो k का मान कितना प्राप्त हो रहा है सात। k किसके बराबर प्राप्त हो रहा है, k सात के बराबर प्राप्त हो रहा है। आज के वीडियो में इतना ही है, धन्यवाद।